ओके, सो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि स्वमत हम लोग कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि देखो स्वमत जो होता है ये दो मार्क्स का आता है और स्टूडेंट्स पूछते हैं इसमें डेढ़ मार्क्स हम कैसे ला सकते हैं। देखो कैसा भी स्वमत तुम लिखो, बट डेढ़ मार्क्स एक बहुत ही एवरेज स्कोर है जो नॉर्मल हिंदी लिखने में इजीली करने में भी आ जाता है, ठीक है। सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। शुरू करते हैं आज की वीडियो, ठीक है। सॉरी गाइस, मैं मुझे पता है मैं क्वालिटी कंटेंट नहीं दे पा रहा हूं आपको, मतलब क्वालिटी तो है ऑब्वियसली, बट शायद अब आपको वो मतलब हो सकता है कि भाई वो आ जाओ यार, टॉपिक शुरू करते हैं, ठीक है। ओके, तो स्वमत देखो आपको कैसे लिखना है। क्वालिटी पूरी है, क्वालिटी ऐसा नहीं है कि क्वालिटी गिर गई है, ठीक है। मुझे मत देखो, आप क्वालिटी देखो, ठीक है। देखो स्वमत कैसे करना है आपको, सबसे पहली बात स्वमत में डेढ़ मार्क्स आपको इजीली मिल जाएगी। अगर आपकी हिंदी नॉर्मल है तो आप नॉर्मल हिंदी ही यूज़ करो, ज़रूरी नहीं है कि <laughs> एक दो हार्ड वर्ड पता है तो यूज़ कर लो। जैसे आ, कुछ हार्ड वर्ड हो गया, मान लो घर को क्या बोलते हैं, भवन बोलते हैं कुछ लोग, नहीं चलो मस्तिष्क हो गया मान लो, सर को मस्तिष्क बोलते हैं, या फिर माइंड को, दिमाग को मस्तिष्क बोलते हैं, है ना, ऐसा कुछ। चलो ये भी छोड़ दो, ठीक है। शरीर को मान लो जैसे तन बोलते हैं, नहीं छोड़ो, मन, मन को जैसे हम चित्त बोलते हैं। तो जैसे आप बहुत ही नॉर्मल हिंदी लिख रहे हो और बीच में लिख रहे हो कि मेरे चित्त में आया कि मैं ऐसा कर दूं, कितना अजीब लगेगा सोचो। तुमने लिखा कि आज मेरा मन बहुत ही, सॉरी, आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश था क्योंकि मेरे पिताजी ने मेरे लिए एक गेंद खरीदी थी और मैं उससे क्रिकेट खेलना चाहता था, तो आज मेरे चित्त में आया। <laughs> तुमने पूरी नॉर्मल हिंदी लिखी और बीच में डाल रहे हो तुम एकदम हार्ड वर्ड, तो ये सब नहीं जमेगा। तो अगर तुम्हारी हिंदी नॉर्मल है तो नॉर्मल ही लिखो, ठीक है। तो इसको आप लोग ऐसा लिख सकते हो, जैसे आपकी हिंदी अगर बढ़िया है तो उसमें आप चित्त का प्रयोग कर सकते हो। ओके, सो नॉर्मल हिंदी है आपकी तो नॉर्मल ही यूज करो, ज़्यादा हवा में मत उड़ो। अब देखो स्वमत आपको लिखना कितना है। स्वमत आपको अगेन आधे पेज से ज़्यादा का लिखना है। टीचर आपके बोलेंगे कि भाई आधे पेज से कम में दस लाइन में ना, आधे पेज का तो लिखना ही है आपको, इससे ज़्यादा लिख दोगे तो दिक्कत नहीं, आधे पेज का लिखो फिलहाल, ठीक है। अब देखो स्वमत लिखना कैसे है। सबसे पहले आपको जो भी टॉपिक दिया जाता है उस टॉपिक के बारे में थोड़ा सा पहले सोचो। जैसे आप बोल सकते हो, जैसे आपको मान लो टॉपिक आया कि आ, आज के समय में विज्ञान की ज़रूरत, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि भाई विज्ञान का जो प्रचार प्रसार है वो पिछले कुछ दशकों से काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा है, ऐसा लिख सकते हो आप लोग। शुरू में शुरू में कैसा, जो भी आपको टॉपिक दिया ना उसके बारे में थोड़ा सा लिखो, मतलब जो आपको बोला है कि जैसे आज के जीवन में विज्ञान का, विज्ञान की ज़रूरत है या फिर विज्ञान की आवश्यकता, ऐसा आपको बोला, तो विज्ञान की आवश्यकता पे बाद में आओ, पहले लिखो कि विज्ञान है क्या, ठीक है। तो पहले मैंने क्या लिखा कि विज्ञान की, विज्ञान का प्रचार प्रसार पिछले कुछ दशकों से काफी ज्यादा तेजी से फैल गया है, है ना, फैला है। तो इससे क्या हुआ, मतलब विज्ञान के बारे में थोड़ा सा लिखा आपने। फिर आप आगे क्या लिखोगे कि विज्ञान की वजह से हमारा जीवन जो है वो दिन दिन प्रतिदिन काफी ज्यादा आसान और कंफर्टेबल को क्या बोल सकते, आसानी हो गया है ना, आसान होता जा रहा है, इसको आप लोग लिख सकते हो, है ना। और आप ये भी लिख सकते हो कि भाई विज्ञान के कारण आज हम काफ़ी सारी चीज़ों को, चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गए हैं, है ना। और बहुत सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। तो तीन चार लाइन ऐसा घुमाओ थोड़ा सा, उसके बाद टॉपिक पर आओ कि आज के समय में विज्ञान की आवश्यकता क्या है। तो आप उसमें एक्सप्लेन कर सकते हो कि आज के समय में हमें ये चीज़ पता है, ये चीज़ पता है, हमने विज्ञान के कारण कितने आविष्कार कर लिए। इसके बाद आप लिखना शुरू करो, लिखो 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 लिखो, ठीक है। कुछ छः सात लाइन लिखो, और छः सात लाइन लिखने के बाद, ठीक है, छः सात लाइन लिखने के बाद आप वापस से एक कंक्लूजन देने आ जाओ। कंक्लूजन में क्या दोगे कि विज्ञान जो है वो आज भी तेजी से काफ़ी ग्रो कर रहा है, तेजी से बढ़ रहा है, है ना। और मेरी तो उम्मीद यही है कि आने वाले समय में विज्ञान का और ज़्यादा प्रचार प्रचार प्रसार हो, लोग इसको थोड़ा और अच्छे से समझे, जिसकी वजह से हम आने वाली जो पीढ़ी है उनकी जीवन को और आसान बना सकें, और जो हमारी पीढ़ी है फिर जो भी लोग हैं, जो भी मनुष्य हैं, उनके जीवन को हम लोग बचा सकें, है ना। बहुत सारी बीमारियों का जैसे मतलब आप लोग कह सकते हो कि जो विज्ञान है वो आज भी उतना डेवलप्ड नहीं है, है ना। आज भी मतलब बहुत सारी बीमारियों के इलाज नहीं है, तो हम लोग बहुत सारी बीमारियों के इलाज बना सके, ऐसा मतलब आप लोग लिख सकते हो स्वमत को। तो शुरू के चार पांच लाइन में घुमाओ, जो भी टॉपिक दिया है उसके बारे में पहले कुछ और लिखो, उसका इंट्रो दो, थोड़ा सा उसको बताओ। जैसे आपको लिखा हुआ है कि भाई हाँ शिष्टाचार की, चलो शिष्टाचार तो बड़ा नॉर्मल टॉपिक हो गया, ठीक है। वृद्ध का सम्मान, तो वृद्ध के सम्मान में सबसे पहले आप वृद्ध के बारे में थोड़ा सा लिखो, ठीक है। कि जैसे शुरू में लिखा हुआ था, चलो नवनीत का मुझे एक पर्सनल रिस्पॉन्स आज भी याद है कि आ, ठीक है, हमें पहले यह बात समझनी चाहिए कि जो आज वृद्ध है वो हमेशा से वृद्ध नहीं था, वो भी एक ज़माने में हमारी तरह यंग थे, वो भी हमारी तरह एक ज़माने में जवान हुआ करते थे, है ना। और उन्हों उनके पास जो उस समय को जी कर वो आज वृद्ध बने हैं, है ना। तो शुरू में आपने थोड़ा सा चीज़ों को घुमाया, अब एंड में लिखो कि वृद्ध से हम एक्सपीरियंस ले सकते हैं, उनसे हम बहुत सारी चीज़ों को सीख सकते हैं। वृद्ध मतलब कुछ लोगों को नहीं पता यहाँ पे, बूढ़े लोग, ठीक है। तो जो आज बूढ़े हैं वो हमारा जीवन जी चुके हैं। और तुम्हें एक बात बताऊं, हर इंसान सेम जीवन जीता है, हर इंसान, ठीक है, हर इंसान का सेम जीवन है। शुरू में हर कोई स्कूल जाता है, स्कूल जाने के बाद फिर वो पढ़ाई करके कुछ ना कुछ बन जाता है, ठीक है, मतलब बनता तो जरूर है। जैसे मान लो किसी का सिलेक्शन नहीं हुआ कहीं पर तो कहीं और होगा, कहीं और नहीं हुआ कहीं और होगा, कहीं और नहीं होगा कहीं और होगा, बट होगा जरूर। तो एक्सपीरियंस सभी के पास होता है, है ना। जो रास्ते पे आप चल रहे हो उसी रास्ते पे हर कोई चला है। अब ठीक है, जैसे कोई किसी और फील्ड में है, जैसे कोई आर्ट्स से कुछ और कर रहा है, कोई टीचर बन रहा है, कोई इंजीनियर बन रहा है, कोई डॉक्टर बन रहा है, कोई पुलिस ऑफिसर बन रहा है, लेकिन पढ़ाई करके ही तो बन रहा है वो। तो जो रास्ते से आप गुजरे हो उसी रास्ते से वृद्ध भी गुजरा है। और जो आज वृद्ध है वो हमेशा से तो वृद्ध था नहीं, तो हमें उसका सम्मान करना चाहिए, उसकी एक्सपीरियंस को लेना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं आपको अपने बारे में बताऊं तो मैं अक्सर अपने नाना के पास बैठकर बातें किया करता था अपने समय में, ठीक है। आ, मतलब तो उनसे मैं अक्सर कोशिश करता था कि उनके जीवन के बारे में थोड़ा सा जान सकूं, क्योंकि वो एक काफ़ी महान मतलब आ, मतलब मेरे लिए वो बहुत ही ज़्यादा एक इंस्पायरिंग पर्सनैलिटी थे, बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर करते थे मुझे, ठीक है। बहुत महान थे वो, मतलब वो काफ़ी सारी चीज़ें मतलब सिखाया करते थे, तो लगता था हाँ यार ऐसा बनना है बस, है ना। आपकी लाइफ में आपके घर में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनको देख के आपको इंस्पिरेशन मिलती होगी, हाँ ऐसा बनना है। जैसे मेरे पापा हैं, है ना।
मेरे पापा को भी देखकर मुझे लगता है यार कितने मेहनती है मेरे पापा, बस इनके जितनी मेहनत मुझे करनी है, है ना। इसकी वजह से मतलब बहुत मोटिवेशन आता है मुझे हार्ड वर्क करने का। हालांकि मैं शायद उनका एक परसेंट भी मेहनत अगर कर दूँ ना तो मैं काफ़ी सफल एक व्यक्ति बन जाऊँ। हालांकि उनके जितना मेहनत मैं नहीं कर सकता ऑब्वियसली, है ना, क्योंकि उन्होंने मुझे जितने कंफर्ट में रखा है उतने कंफर्ट में शायद ही आ, मतलब पापा रहते हों, रहे होंगे अपने टाइम पे, है ना। काफ़ी मुश्किलों का सामना ऑब्वियसली पहले के टाइम पे उन्होंने किया होगा। आज भी वो मतलब काफ़ी स्ट्रगल करते हैं, वो देखते हैं कि उनके बच्चे कंफर्ट में रहें, वो रहे ना रहें, है ना, कंफर्ट में। तो ऐसा रहता है। तो ऑब्वियसली इस तरीके से आप लोग थोड़ा बहुत मतलब चलो वो तो अलग टॉपिक हो गया, बट वृद्ध के बारे में आप लोग इस तरीके से ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। So this is how you can regulate the topic. इस तरीके से स्वमत को आप घुमा सकते हो और उसको लिख सकते हो, ठीक है ना। आपकी हिंदी अगर नॉर्मल है तो नॉर्मल हिंदी यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मल हिंदी लिख के लिख के भी आप नाइन्टी प्लस ला सकते हो। तो इस बात का खौफ कभी मत खाना कि अगर आपकी हिंदी अच्छी नहीं है तो आपका नाइन्टी प्लस नहीं आएगा, आएगा ऑब्वियसली आएगा, ठीक है। ओके नेक्स्ट, वही मैंने बता दिया कि भाई स्वमत को ऐसे आप लोग घुमाओ टॉपिक को और उसको फिर धीरे धीरे ऐसे लिखो, ठीक है। और थोड़ा बहुत अगर इसमें हम लोग डिस्कस करना चाहें तो जो मुहावरा है, ठीक है, कुछ लोग बोलते हैं कि हम स्वमत में कुछ प्रोवर्ब यूज़ कर दे, कुछ मुहावरा यूज़ कर दे। प्रोवर्ब मतलब वही हो गया, मुहावरा यूज़ कर दे। तो मैं रिकमेंड करूंगा यार मुहावरा ना यूज़ करो तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। हाँ, कहीं पर अगर लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट सूट कर रहा है, ठीक है, अगर आपको कहीं पर लगे कि भैया हंड्रेड परसेंट सूट कर रहा है वहां पे यूज़ कर लो, बाकी बाकी जगहों पर मत यूज़ करो, क्योंकि अगर आप ज़बरदस्ती मुहावरा यूज़ करोगे ना वो समझ में आ जाता है एग्जामिनर को कि इसने ज़बरदस्ती यूज़ किया है ताकि ऐसा लगे, वहीं पे डेढ़ कर देगा वो या वहीं पे एक कर देगा वो। मुहावरा तभी यूज़ करो जब आपको लगे हाँ हंड्रेड परसेंट यहाँ पे सूट कर रहा है, ठीक है, वरना मत यूज़ करो। ओके, और बाकी लोग बोलते हैं कि कुछ राइम्स यूज़ कर लेना, ज़रूरी नहीं है राइम्स यूज़ करना, कुछ कविता की लाइन नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, एकदम नॉर्मल लिखो, ठीक है। जो भी टॉपिक दिया है टू द पॉइंट रहो, ठीक है। शुरू में थोड़ा इंट्रो लिखो और लास्ट में थोड़ा कंक्लूजन लिखो, बीच में एकदम टू द पॉइंट रहो, ठीक है। और जबरदस्ती मत लिखो। हाँ मैं लिखता हूँ आधे, आ, मैं बोलता हूँ आधे पेज का लिखो, लेकिन आधे पेज में ये नहीं बोलता हूँ कि जबरदस्ती लिखो, क्वालिटी लिखो, ठीक है, क्वांटिटी प्लस क्वालिटी दोनों लिखो। और मुझे जहां तक लगता है कि भाई देखो आधा पेज लिखने की तो क्वालिटी सब में, सबके अंदर है, ठीक है, आधा पेज तो आप क्वालिटी लिख ही सकते हो, क्वालिटी भी लिखो प्लस क्वांटिटी भी लिखो, आधा पेज तो यार देखो सभी लिख सकते हो। आधे पेज में कहीं पर ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने जबरदस्ती लिखा है, क्योंकि जहां पे एग्जामिनर को ऐसा लग गया ना कि आपने जबरदस्ती लिखा है, वो वहीं पे आपके नंबर काट देगा, ठीक है। हो सकता है जहां डेढ़ मिल सकता था वहां पे आपको आधा ही मिले, सॉरी एक ही मिले। क्यों? क्योंकि जैसे आपने मान लो जबरदस्ती लिख लिख के पंद्रह लाइन लिखा, और जैसे एग्जामिनर ने रीड किया तो शुरू के सात लाइन में उसको क्वालिटी लगी, आगे के आठ लाइन में उसे लग रहा है कि भाई इसने तो फालतू ठोक दिया है, तो वो सात लाइन के हिसाब से मार्क्स दे देगा, दैट इज वन मार्क्स, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग मान लो क्वालिटी ही लिखते, दस ही लाइन लिखते, तो वो सात लाइन शुरू की रीड करता, आखिरी की तीन लाइन उसको उतनी बोरिंग नहीं लगती। देखो जैसे मान लो कोई एक मूवी है, मैं हमेशा मूवी का, चलो मान लो कोई एक कार्टून है, उसमें शुरू का पाँच मिनट बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग आया, ठीक है, फिर अगला तीन मिनट थोड़ा सा बोरिंग रहा और उसके बाद फिर से इंटरेस्टिंग आ गया, मान लो ऐसा है, तो आप उसको उतना बोरिंग नहीं कहोगे, आप कहोगे हाँ यार मूवी काफ़ी अच्छी थी, भले ही तीन मिनट का बीच में बोरिंग सीन आया था, लेकिन आप उसको भूल गए क्योंकि शुरू का पाँच मिनट इंटरेस्टिंग था और जो बोरिंग वाला पार्ट है वो इंटरेस्टिंग से कम है, तो उसको भूल जाओगे। लेकिन मान लो पाँच मिनट बढ़िया थी मूवी, फिर आठ मिनट बोरिंग पार्ट आ गया, तो आप बोलोगे यार मूवी तो घटिया बोरिंग थी।
तो ऐसे जैसे आपने सात लाइन क्वालिटी लिखी, फिर आगे आठ लाइन आपने जबरदस्ती लिख दिया तो वो गिर जाएगा आपका कंटेंट। लेकिन अगर आप सात लाइन बढ़िया लिखते हो और अगली तीन लाइन थोड़ी सी बोरिंग कर देते हो तो उतना फर्क नहीं पड़ेगा, तो वहाँ पे डेढ़ मार्क्स आपको मिल जाएगा दस लाइन में, ठीक है। हाँ ऑब्वियसली बारह लाइन एक एवरेज होता है, लेकिन आई ऑलवेज रिकमेंड कि आधा पेज लिखो, ठीक है। अगर जबरदस्ती नहीं करनी पड़ रही है तो आधा पेज या फिर उससे ज्यादा भी लिख सकते हो। कभी-कभी ऐसे टॉपिक्स आ जाते हैं जिसमें आप बहुत फेंक लेते हो, वैसे टॉपिक्स में आप लिख सकते हो, ठीक है। So this is it about Swamat. और कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। All the best for your board exam, thank you so much.